तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास Realme का या फिर Redmi का कोई भी मोबाइल है और उसका जो fingerprint है वो सही से वर्क नहीं कर रहा है तो आप किस तरीके से इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो fingerprint है, अगर आपके मोबाइल में पीछे fingerprint होता है या फिर साइड में fingerprint होता है और वो सही से वर्क नहीं कर रहा है तो आप किस तरीके से इसको फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो दो कारण हो सकते हैं, या या तो आपका जो fingerprint है वो ख़राब हो चुका है या फिर कोई भी टेक्निकल एरर है। तो अगर कोई भी टेक्निकल इशू है तो उसको आप आसानी से फिक्स कर सकते हैं। जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ उसको आपको सही से फॉलो करना है एंड आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। और अगर मैंने जो बताया इस वीडियो में उसके बाद भी अगर आपका जो fingerprint है काम नहीं कर रहा है तो आप किसी भी शॉप पर जाके आप इसको रिपेयर करा सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल की जो कंपनी है उसके सर्विस सेंटर पर जाके इसको रिपेयर करवा सकते हैं। तो सबसे पहले तो अगर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की जो पावर बटन है उसको प्रेस करके रखना है एंड यहाँ पे आपको एक यहाँ पे रीबूट का या फिर रीस्टार्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है एंड अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर लेना है। आपका मोबाइल स्विच ऑफ होगा एंड थोड़ी देर बाद स्विच ऑन हो जाएगा। तो जैसे ही आपका मोबाइल स्विच ऑन होता है वैसे ही आपका जो fingerprint है वो वर्क नहीं करेगा। आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल में आपका जो स्क्रीन लॉक है उसको एंटर करना है, उसके बाद दोबारा से अपनी स्क्रीन को ऑफ करना है, उसके बाद fingerprint लगाएंगे तो वर्क करने लगेगा। उसके बाद भी अगर fingerprint work नहीं कर रहा है सही से या फिर अटक रहा है, आप fingerprint लगा रहे हैं तो कभी-कभी काम करता है कभी-कभी नहीं करता है, तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद fingerprint एंड लॉक पे क्लिक करना है, अपना जो होम स्क्रीन का पासवर्ड है वो यहाँ पे एंटर कर देना है। तो यहाँ पे मैं अपना जो पासवर्ड है वो एंटर करूँगा एंड इसके बाद आपको क्या करना है, अपने जो फिंगरप्रिंट्स लगे हुए हैं ऑलरेडी उनको रिमूव कर देना है एंड ऐड fingerprint पे क्लिक करके अपना जो fingerprint है उसको क्या करना है, दोबारा से अपडेट कर देना है। तो यहाँ पे अपना जो fingerprint है उसको दोबारा से अपडेट करना होगा। तो यहाँ पे मैं अपना जो fingerprint है उसको दोबारा से लगाऊंगा। तो इसी तरीके से आपको अपना जो fingerprint है उसको अपडेट करना होगा। काफ़ी बार क्या होता है कि आप काफ़ी समय से एक ही fingerprint यूज़ कर रहे हैं, आपने काफ़ी समय पहले अपना जो fingerprint है उसको लगाया था और आप काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं एंड आपके फिंगर पे मिट्टी वगैरह जमा हो जाती है या फिर आ, आपकी जो स्किन है वो थोड़ी डैमेज हो जाती है, तो इस वजह से भी ये वर्क नहीं करता है। तो आपको अपना fingerprint है उसको एक बार अपडेट ज़रूर कर लेना है, एक बार चेक कर लेना है कि आपका fingerprint जो है वो यहाँ पर सही से वर्क कर रहा है या नहीं। अगर आप सेटिंग्स में जाके और अपना fingerprint अपडेट करेंगे तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपका fingerprint work कर रहा है या नहीं। और आपको एक बार क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है और सिस्टम ऐप क्या करना है, आपको यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे अपना जो सिस्टम है, जो आपका सॉफ्टवेयर है उसको एक बार चेक कर लेना है कि आपके मोबाइल में कोई अपडेट तो नहीं आया है। अगर आपके मोबाइल में कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है तो आप अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं।
तो यहाँ पे आपको अपने सॉफ्टवेयर को देखना है कि कोई भी अपडेट तो नहीं आया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट आया है, तो मैं यहाँ से डाउनलोड अपडेट कर सकता हूँ। तो अभी मेरे मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम मुझे देखने के लिए नहीं मिल रही, इस वजह से मैंने कोई भी अपडेट नहीं किया है। तो अगर आपके मोबाइल में कभी भी कोई भी स्क्रीन रिलेटेड प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है, आपकी स्क्रीन सही से वर्क नहीं कर रही है, fingerprint सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो आप अपडेट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिल रही है तो आप अपडेट मत कीजिए। तो आपको क्या करना है, जो भी मैंने इस वीडियो में बताया बस आपको इतना फॉलो करना है और आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। इसके बाद भी अगर आपका fingerprint अपडेट जो है वो वर्क नहीं कर रहा है, आपका जो fingerprint अपडेट करने के बाद भी वर्क नहीं कर रहा है, तो अब आपको सर्विस सेंटर पर जाके एक बार चेक ज़रूर करवे, करवा लेना है कि आपके fingerprint में कोई भी दिक्कत है या नहीं है। अगर कोई भी दिक्कत होगी तो वो बता देंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।